अच्छा राम, मैं ना बहुत लेट हो गई हूँ, तुम ना अपना लंच पैक कर लेना, मैं निकल रही हूँ। हाँ ठीक है।
अरे 10 मिनट रुक जाओ, मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ।
अरे यार समझा करो, अगर आज लेट हो गई ना तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। चलो बाय बाय बाय, मैं जा रही हूँ।
अरे सुनो तो, सुनो।
अरे हरप्रीत, तुम यहाँ क्या कर रही हो?
हाँ सर मैं बस का वेट कर रही थी।
अच्छा ऑफिस जा रही हो, तो आओ गाड़ी में बैठ जाओ।
नहीं सर मैं पहुँच जाऊँगी।
अरे 10 मिनट में थोड़ी पहुँच जाओगी, बैठो गाड़ी से पहुँच जाओगी जल्दी, आओ।
अच्छा तुम अपना लंच बॉक्स तो घर।
आप हाँ ठीक है। नहीं नहीं मैं ना निकल गई हूँ। ओके। राम तुम यहाँ?
अच्छा तो ये वजह थी तुम्हारी घर से जल्दी निकलने की। अब तुम मेरे सामने ऐसे एक्टिंग मत करो जैसे तुम्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा है। अरे बॉस की गाड़ी में नहीं आती तो क्या प्रॉब्लम हो जाती तुम्हें?
राम रिलैक्स करो, बिना सोचे समझे इतना उल्टा सीधा मत बोलो, तुम गलत समझ रहे हो।
अब समझने के लिए बचा ही क्या है? घर से तो तुम ऐसे निकल रही थी जैसे अगर तुम आज टाइम से नहीं पहुंची तो तुम्हें रिजाइन देना पड़ जाएगा, है ना? और यहाँ पे तो नजारा ही कुछ और है।
Excuse me.
कोई बात नहीं सर, बोलने दीजिए इन्हें। मैं भी देखती हूँ कि एक पति अपनी पत्नी को भरे बाजार में कैसे नंगा करता है।
हरप्रीत,
चिल्लाओ मत, कोई हक नहीं है तुम्हें मेरा नाम इतनी जोर से लेने का, क्योंकि मैं तुम्हारी कुछ नहीं लगी। अरे तुमने देख क्या लिया कि मैं अपने बॉस के साथ आई हूँ तो तुमने मुझे सबके सामने बेइज्जत करना शुरू कर दिया। बस इतना ही विश्वास था तुम्हें मुझ पर। हाँ तुम वही हो ना जो कहते थे कि तुम्हें फौरन पढ़ने भेजूंगा, ऐसे भेजते, और जब मैं वहां से वापस आती तो पता नहीं तुम मुझ पर क्या क्या इल्जाम लगाते, मैं तो सोच भी नहीं सकती। ये जो लोग कहते हैं ना कि समाज में मर्द और औरत का दर्जा बराबर का होता है, मैं ऐसा नहीं मानती। ये जो अंधविश्वास है ना मर्दों के ऊपर, औरतों पर कब होगा? मर्द जब ऑफिस जाता है वो किसके साथ जाता है, किससे बात करता है, किसके साथ लौटता है, कोई नहीं पूछता। वहीं एक औरत 10 मिनट जल्दी निकल जाए, 5 मिनट देरी से पहुंच जाए तो 100 सवाल खड़े हो जाते हैं। इस भेदभाव को समानता कहते हैं, तो लानत है ऐसी ओछी सोच पर।
हरप्रीत सुनो।